Hello friends, very happy Dishara to you and all your family members. Dishara के इस शुब और सर पर मैं आपको और आपके परिवार के सभी members को हारदिक शुब कमनाएं देना चाहते हूं. Dishara के दिन बुराई के उपर अच्चाई की जीत मनाई जाती है. Dishara के दिन सच को विज़े इबताया जाता है. Dishara के दिन हम सब इसी उमेद से रावण का पुतला जलाते हैं कि सच की जीत हमेशा होती है. वैसे ही as a responsible citizen और एक इंडियन होने के नादे इस वीडियो के थुरू मैं आप सब को आप सब तक एक छोटा सा मेसेज पहुँचाना चाहते हूं. मैं कोई politician नहीं हूँ, नहीं मैं कोई बहुत बड़ी leader हूँ, नहीं किसी बहुत बड़े परिवार से बिलॉंग करते हूँ. मैं एक student हूँ, जो अपनी पढ़ाई पूरी कर रही है, जो अपने future के लिए, अपना future secure करने के लिए पढ़ रही है, जैसा कि हर एक student कर रहा है. मैं कुछ ऐसी बाते हैं, जहाँ शायद मुझे नहीं बोलना चाहिए. शायद कुछ बाते जो मुझे से परे हैं, जो जहाँ मुझे बोलने का कोली हक नहीं है, लेकिन एक नागरिक होने के नादे, भारतीयों होने के नादे, मैं आप सब तक कुछ पहुँचाना चाहते हूँ. आज हम अपने देश की हालत देख रहे हैं. आज लोग, पॉलिटीशेंज, बड़े बड़े नेता हैं, नेता लोग, वो सर्जिकल स्ट्राइक और इंडियन आर्मी जैसे मुद्दों पर लड़ रहे हैं, बहस कर रहे हैं. सवाल उठा रहे हैं, क्यों, खुद से क्यों बहस करना, आपस में क्यों लड़ना, हमें अपने देश के लिए खड़ाओना चाहिए, एक जूटता दिखाना चाहिए. हम एक दूसरे से सवाल करता हैं, हर सुबह, जब भी न्यूस पेपर खुलो, जब भी न्यूस पेपर उठाओ, हर दिन वही खबर आती है. सर्जिकल स्ट्राइक पर उठ रहे हैं ये सवाल सर्जिकल स्ट्राइक होने और ना होने का सबूत सर्जिकल स्ट्राइक को पॉलिटिकल रूप दिया जा रहा है पॉलिटिक्स कि थूँ इसे देखा जा रहा है अपने इंडियन आर्मी पर उम्ली उठा रहा है वो जवान, वो इंडियन आर्मी जो अपने घर परिवार, अपने बच्चों को अपने घर छोड़ कर वहाँ शरहत पर हमारी रक्षा के लिए, हमारे प्रोटेक्शन के लिए दिन रात तैनात रहते हैं जिने अपनी जान की परवा नहीं है, वो तो पहले ही अपना सर्वश हमारे उपर ने चावर करने को तयार है, फिर हम उनकी काभिलियत पर उम्ली उठा रहे हैं, हम उन्हें गलत समझ रहे हैं, ये वीडियो बहुत छोटा है, शायद खतम हो जाए, आप देखेंगे और आप भूल जाएंगे, मेरे दिमाग में, मेरे अंदर, मेरे अंतरात्मा में कितने सवाल उठते हैं, मैं वो बताना चाहते हूं इस वीडियो के तो, कि बहुत हो गया लड़ना, हमें तो उन पाकिस्तानियों से सीखना चाहिए, जो कैसे भी हैं, अपने देश के नाम पर जान दे करने को तयार हैं, उनके लिए उनका देश ही सब कुछ है, और हम यहां अपने देश के लोग एक दूसरे से लड़ रहे हैं, बहस कर रहे हैं, यह गलत है, यही सही समय है हमारा, कि हम एक साथ, हम इंडियन्स, एक साथ हो कर देए, इस परिशानी का समधाना है, निकाले, हम अपने देश के लिए कुछ करें, अगर हम वहां रहकर मदद नहीं कर सकते हैं, तो हम अपनी सोच के जरिये जरूर मदद कर सकते हैं, हम समर्थन कर सकते हैं अपनी सेना का, हम साथ दे सकते हैं अपने इंडियन आर्मी का, हम अपनी गवर्मेंट परोसा कर सकते ह हाँ गलत है तो उगली सवाल करने का हक हमारा है हम करेंगे सवाल लेकिन जब देश की शान और देश की आन की बाद आई तो ने मैं इस वीडियो की तुरू बस आप तक यही मैसेज पहुंचाना चाह रही थी और यह सारी सिचुएशन बहुत पहले से हैं लेकिन मैंने देशहरा के दिन को आज के दिन को जादे उचित समझा कि ये बात मैं आज आप तक पहुंचाओ आज गुराई के उपर अच्छाई की जीत हुई है और मैं भी यही चाहती हूँ कि हम सब एक साथ हो जाएं हम भी दिखा दें अपने पडोसी देशों को कि हमारे अंदर एक जूटता पूट कूट कर भरी है हम किसी के तोड़ने से नहीं तूटेंगे हम भी अपने देश के लिए अपनी जान दे सकते हैं हम भी अपने देश के लिए कुछ कर सकते हैं हम कदम से कदम मिला कर चल सकता हैं वैसे तो ये मैसेज बहुत गहरा है मेरे पास परयाप शब्द नहीं है बोलते बोलते शायद मेरी जुबान भी लड़ खड़ा रही हो लेकिन जितना भी मेरे अंदर चल रहा था मैंने वो सब कुछ इस वीडियो के थुरू आप तक पहुँचाने की कोशिश किया ये वीडियो खतम हो इससे पहले मैं बस एक बात आपसे कहना चाहूंगे अपने देश के जवानों के लिए अपने देश के लिए हमारे लिए इस धर्ती की आन किखा दे वीरो के स्वाभिमान किखा दे मर जाएंगे मिठ जाएंगे करके सीना तान बंदे मातरम बंदे मातरम जय हिन धन्यवाद